नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है।
दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। जी हाँ दोस्तों, आज हम इस video में बात कर रहे हैं हरसिंगार की, जो गठिया की प्रॉब्लम को जड़ से ख़त्म कर देता है। दोस्तों, आयु की बात करें तो ये एक हज़ार से पाँच हज़ार वर्ष तक जीवित रहते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा हरे भरे रहते हैं। दोस्तों, इस पेड़ की पांच प्रजातियां होती है, जिसमें से एक प्रजाति ये है। इसको अलग अलग नामों से भी बुलाया जाता है। दोस्तों, इसके ऊपर जो फूल लगते हैं वह बहुत ही सुंदर और सुशील होते हैं। वह बहुत ही छोटे होते हैं और इनकी डंडी नारंगी कलर की होती है। इसमें खुशबू भी बहुत आती है। दोस्तों, यह रात को फूल खिलते हैं और सुबेरे गिर जाते हैं। ये तो हमने बताई हरसिंगार की खूबियाँ। अब हम आपको बताते हैं इनके फायदों के बारे में कि हरसिंगार से क्या-क्या आपको फायदे होते हैं। तो दोस्तों, आइए देखते हैं क्या है इसके उपाय। हरसिंगार पेड़ के पांच पत्ते तोड़कर उसे पीस लें और उसकी चटनी बनाएं। फिर एक गिलास पानी में इतना गर्म कीजिए कि वह पानी आधा हो जाए। इसको ठंडा करने के लिए थोड़ी देर छोड़ दीजिए और उसके बाद ठंडा होने के बाद आप इसको पी लीजिए। दोस्तों, 20-20 साल पुरानी गठिया भी इससे आपको ख़त्म हो जाएगी। अगर घुटनों में चिकनाई ख़त्म हो गई है और जोड़ों के किसी भी प्रकार का दर्द में दवा आराम ना कर रही है तो ऐसे में हरसिंगार के पत्ते 10 या 12 पत्तों को लेकर आपको कूट लेना है। दोस्तों, फिर उसे पानी में इतना उबालना है कि पानी एक चौथाई रह जाए। उसको छान लेना है और ठंडा होने के बाद पी लेना है। इसी प्रकार 90 दिनों में चिकनाई पूरी तरह वापस बन जाएगी। अगर कुछ कमी रह गई हो तो एक माह के अंतर देकर फिर आपको 90 दिन का इसी तरह दोहराना है और आपको इससे ज्यादा लाभ होगा। इसके पत्ते पीसकर गर्म पानी में डालकर पीजिए तो आपका बुखार ठीक हो जाएगा। दोस्तों, नॉर्मल बुखार ही नहीं, केवल किसी भी प्रकार का बुखार हो वो ठीक हो जाएगा। जैसे चिकनगुनिया का बुखार, डेंगू का बुखार, ऐसे कोई भी बुखार हो तो वो आपका जल्दी ठीक कर देता है। हरसिंगार बवासीर का निदान पाने के लिए एक रामबाण औषधि है। इसके एक बीज से प्रतिदिन सेवन करने से बवासीर का रोग बिल्कुल ठीक हो जाता है। हरसिंगार के बीज का लेप बनाकर गुदा पर लगाने से बवासीर का रोग को राहत मिलती है। इसके फूल हृदय के लिए भी उत्तम औषधि माने जाते हैं। वर्ष में एक बार हरसिंगार का फूल आने पर यदि इन फूलों का या फिर फूलों का रस निकालकर सेवन किया जाए, हृदय का रोग से आप बच सकते हैं। इतना ही नहीं, पारिजात की पत्तियों को पीसकर शहद में मिलाकर उसका सेवन करने से सूखी खांसी ठीक हो जाती है। इसी तरह पारिजात की पत्तियों को पीसकर त्वचा पर लगाने से त्वचा संबंधी रोग ठीक हो जाते हैं। पारिजात की पत्तियों से बने हर्बल तेल का भी त्वचा रोगों में भरपूर इस्तेमाल किया जाता है।
पारिजात की कोपल को यदि पांच काली मिर्च के साथ महिलाएं सेवन करें तो उन्हें महिलाओं स्त्री रोग से लाभ मिलता है। वहीं पारिजात के बीज वालों के लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी होते हैं, तो इसकी पत्तियां का जूस क्रोन बुखार को ठीक करता है। तो दोस्तों, देखा आपने एक छोटे से फूल के कितने सारे फायदे हैं, तो आप इसका प्रयोग कर अपनी समस्याओं का समाधान निकालें। दोस्तों, और मेरे चैनल को भी ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।